chattisgarh में भारतीय जनता पार्टी की जीत पर भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष एवं पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह ने कहा कि प्रदेश की नई सरकार में हमारे लिए सबसे पहली चुनौती अपने घोषणा पत्र में किए गए वादों को कैबिनेट में लागू करना होगा। पीएम मोदी द्वारा दी गई गारंटी और हमारी पार्टी द्वारा किए गए वादे पूरे होंगे। भाजपा के सत्ता में आने के बाद पूरी प्रक्रिया बदल जाती है। अगर पार्टी की मंशा और नीति अच्छी है तो भ्रष्टाचार की कोई गुंजाइश नहीं होती है। chattisgarh में भाजपा 15 साल तक सत्ता में रही, लेकिन कोई हम पर उंगली नहीं उठा सकता। कांग्रेस तुष्टिकरण की राजनीति करती है और भाजपा हमेशा लोगों को न्याय सुनिश्चित करने का रास्ता खोज लेती है।
नहीं, chattisgarh में अब हम सबके सामने एक ही मुद्दा बाकी है कि जो हमने घोषणा पत्र जारी किया है और मोदी जी की गारंटी के बारे में जो बात कही है, अब इस नए सरकार में जो भी मुखिया बनेगा या सरकार के मंत्रिमंडल बनेगा, उसके लिए पहली चुनौती यही हम रहेगी कि उन घोषणा पत्र का क्रियान्वयन पहले कैबिनेट से ही निर्णय लेकर आगे बढ़ें, जिसमें वो चाहे दो साल का बोनस देने की बात हो, किसानों के धान खरीदी की समुचित व्यवस्था हो, इकतीस सौ रुपया किसान को मिले, महिलाओं के लिए महतारी योजना पे आगे बढ़ के उसके निर्णय और क्रियान्वयन में तत्परता लाने का काम होगा। तो प्राथमिकता वही होगी जो मोदी गारंटी या जो हमारे घोषणा पत्र में जो मुद्दे थे, और इसकी शुरुआत पहले दिन से होगी, क्योंकि chattisgarh की जनता को हमने विश्वास दिलाया। एक तो प्रदेश का वातावरण बदल गया, वर्क कल्चर कांग्रेस का था, बीजेपी का। बीजेपी के आने के बाद प्रक्रिया बदल जाती है। जैसे कोयले का एक उदाहरण देता हूं, इन लोगों ने करप्शन का भंडार बना दिया पच्चीस रुपया लेते हुए और ऑफलाइन कर दिया। कुछ नहीं करना है, नीतिगत फैसला लेना है एक बार बैठने के बाद उसको फिर से ऑनलाइन कर दो, कोई करप्शन नहीं होगा। फैसला नीति, नियत और नीति यदि सरकार की ठीक हो तो भ्रष्टाचार चिपक ही नहीं सकता। मैं तो पंद्रह साल मुख्यमंत्री रहा, माइनिंग डिपार्टमेंट और ऊर्जा विभाग देख रहा था। हमने एक कानून बना दिया, फैसला करना है और नीतिगत फैसला लेकर उसका क्रियान्वयन करना है। तो सरकार की मंशा और नियत और नीति दोनों ठीक रहेगी, इसलिए अब कोई करप्शन की चांस। पीएससी, पीएससी की भर्ती और प्रक्रिया हमने पंद्रह साल किया, ये एक दो साल में ही इनकी हालत खराब हो गई और इतने बड़े आरोप लगने लगे। जब तक लाखों बच्चे के जीवन में जो चीज जुटा है उसकी जांच भी होगी सूक्ष्मता से, और गड़बड़ियां होगी उस पर कार्रवाई भी होगी, और आने वाले समय में पीएससी के एग्जाम को पूरी पारदर्शिता के साथ, शत प्रतिशत गारंटी के साथ बच्चों को ये विश्वास रहेगा कि वो एग्जाम दे रहा है तो सरकार उनके साथ अन्याय नहीं करेगी। इतना भरोसा तो होना चाहिए, तभी सरकार की धमक रहती है। सर, पंद्रह साल का chattisgarh में बीजेपी की सरकार थी, पंद्रह साल हमने सरकार चलाया, कोई आरोप नहीं लगा सकता। जहाँ जहाँ बीजेपी की सरकार बनती है, सरकार सबको साथ लेके चलती है और कोई आरोप नहीं। कांग्रेस ही है जो तुष्टिकरण की राजनीति करती है। भारतीय जनता पार्टी तुष्टिकरण नहीं, सबके साथ न्याय करने का रास्ता हम तय करते हैं।